चंद्रयान 3 ने बुधवार 13 अगस को चंद्रमा पर सफल लेंडिंग कर इतिहास के पन्ने पर भारत का नाम सुनरे अक्षर में लिख दिया भारत चंद्रमा के दक्षिनी रूप पर उतरने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है देश के इस सफल अभियान के बाद पूरी दुनिया में भारत का डंका बज गया है इसे लेकर देश भर में उत्साह देखने को मिल लहा है चारो तरफ भारत के चंद्रयान 3 की ही बात हो रही है ऐसे में अब लगभग 5 दिनों बाद भारत का चंद्रयान 3 चांद और वहाँ पर पाई जाने वाली मिट्टी के बारे में जानकारी देनी शुरू कर दी है आपको बता दे कि विक्रम लेंडर और रोवर प्रग्जान के सभी उपकरण पूरी तरीके से ठीक ठाक काम कर रहे हैं विक्रम के पेलोड ने प्रारंभिक डेटा भी भेज दिया है भारती अंतरिक्षम संधान संगठर यानि की इसरों ने चंद्रयान दोरा भेजे गए इस अपडेट को ट्वीटर यानि एक्स पर साजा किया विक्रम लेंडर पर लगा साउथ पूल के आशवास ऊपरी चंद्रमिटी के तापमान को मापता है इसकी मदद से चंद्रमा की सता यानि के मिट्टी का तापमान क्या है इसको लेकर अच्छे से समझा जा सकता है इसमें एक टंपरेचर प्रोब है जो कंट्रोल डग एंट् जैंद्रवान थे मिट्रै को लेकर के हमारे मन में अब तक काई धारणाय बनी हुई ऐसे में चंध्रयान थी चंद्रमा की मिट्रै ताकि चांद की मिट्टी और उसके बारे में अलग-अलग जानकारी मिल सके इसी कड़ी में चांद की मिट्टी के तापमान का ग्राफ शेर क्या गया है ग्राफ में तापमान 10 डिगरी सेल्सियस से 60 डिगरी सेल्सियस तक बताया गया है सता का तापमान लगवग 50 डिगरी सेल सुन्ने से 10 डिग्री सिल्सियस नीचे है जैसा की ग्राफ में दिखाए गया है इतना इने विश्यषक्जों ने चंद्रमा की मिट्टी के तापमान को उदाहरण लेकर समझाने की कोशिश की है विश्यषक्जों ने राजस्थान जम्मू कश्मीर का उदाहरण लेते में बता सकता है इससे भी जादा ठंडा हो सकता है हांकि इन दोनों शहरों की बीचे कम से कम 600 किलो मीटर की दूरी है लेकिन तापमान में ये बड़ी गिरावट चंद्रमा के सतह से केवल आठ सिंटीनी मीटर नीचे देखी गई है इसलिए कई और सवाल उठेना भी बाकी है और समगर परिस्थिती तंत्र प्रक्रियाओं को प्रभावित करता है मिट्टी का तापमान पौधों के अंकुरण जड़ बृध्धी पोशक्ततों ग्रहन और फूल आने पर गहरा प्रभाव डालता है इस्ततम विकास के लिए विभिन पौधों की विशिष्ट तापमान आव शक्ता होती है यादि मिट्टी थंडी या बहुत गर्म है तो बीज अंकुरित नहीं हो पाएंगे जिससे फसल खराब हो जाएगी इसलिए यहाँ पर भी रोवर प्रक्जान और मिट्टी की परिस्थितियों के बारे में जानकारी भेजने का काम करेगा लेकिन महतपूर ब अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें आमारुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला